चुनाओं की इस हल चल के बीच कायरकर्ताओं से बात करके मुझे भी काफी कुछ सिखने को मिलेगा। उनका सवाल है मैं अपना बूत जीत कर अपनी पार्टी की जीत को और बजबुत करना चाहता हूँ। बिरुपक्षपाजी सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ। कि आप विजय के विश्वास से भरे हुए है। आप अपना बूत जीताने के लिए इतने उत्सुख है और भी वहाँ जो आप कहते हैं को औरों का घड़ है। कारकरता का ये जजबा, सभी का यही जजबा बीजेपी को दूसरी पार्टियों से अलग बनाता है। आपको बूत जीतना है तो सबसे पहले काम करिए। आपके जैसे ही करमट और विजय का विश्वास रखने वाले दस पुरुष कार करता और दस महिला कार करता। बीस लोगों की जोडी बनाईए। और मजबूत जोडी बनाईए, टीम बनाईए। करना टका के उजबल भविश्व के लिए, करना टका के नवजबानों के उजबल भविश्व के लिए। भाजपा की केंदर सरकार हो या भाजपा की राज सरकार हो इप मिलकर के कैसे काम कर रही है इसकी सारी जानकारी आपके मुबाइल में होनी चाहिए आपकी डायरी में होनी चाहिए और डायरी हमेशा साफ होनी चाहिए और ये सारी बाते आपके दिलों दिमाग में भी होनी चाहिए गरीब हो दलीत हो पिछडे हो महिला हो किसान हो नवजमान हो इन सभी के लिए जो काम हमारी सरकार ने किये हैं ये सारी जानकारी आपके पास उपलब्द होनी चाहिए करोगे न इन जानकारियों साथ साथ आप और आपका बनाया दस-दस लोगों का ग्रूप यहने दो-दो लोगों की जोड़ी एक पुरुष कारे करता एक महला करता जब आपके बूत के लोगों के पास जाएगा परिवार के अंदर जाना चाहिए वो भारी पेंप्लेट दे कर निकल जाते हैं ऐसा नहीं घर में जाकर एक पुरुष कारता एक महला करता दोनों साथ जाए एक घर में जाकर बैठे मुझूर लोग है तो उनको प्रणाम किजिए बच्चों को प्यार किजिए परिचे पूछिय फुर ने क लाता है कहां के हैं ऐस तो हम कयाई करते हैं क् लारे जो काम है, सकारात्म काम है, उनके साथ one-to-one बाते किजिए, एक परिवार में आधा पौना घंटा ये घंटा बिताईए, बहुत फाइदा होगा, बूथ जीतने की सुरुवात तब होती है, जब कारकर्ता बूथ से जुड़े परिवारों को जीत लेता है, उनके दिल को जीत लेता है, आप लोगों से जब बाते करेंगे, कई स्तर पर चर्चा कर सकते हैं, जैसे दुनिया के अनेक देशों में अर्थ बगस्ता की हालत खराब है, लेकिन हमने कैसे भारत के अर्थ बगस्ता को मजबूते संभाले रखा है, लोग देख रहे हैं, लोग में पस्त हो गए, लेकिन भारत ने सफलता से कोरोना से लड़ाई लड़ी है, आदेश गरीबी के खिलाब लड़ रहा है, आज देश इंफ्रास्रक्टर्चर पर रिकॉर्ड निवेश कर रहा है, आदेश किसानों को किस तरह से लाखो करोड रुपिये किसान सम्मान निजी के माद्यम से भेज कर उन्हें ब्याज खोरों से बचा रहा है, बीजेपी और दूसरी पार्टियों में सबसे बड़ा फर्क एप्रोच का है, बीजेपी आने वाले 25 साल में विक्सित भारत के रोड में पर काम कर रहा है, आप देखें, हमारे जो विरोधी है, उनका क्या ए 25 साल में देश को विक्सित बनाना, गरीबी से मुक्त बनाना, नव जवानों के सामर्थ को सबसे आगे बढ़ाना, आने वाले 25 साल में करनाटका की विकास यात्रा को नित्रुत देने के लिए, बीजेपी एक युवार्ट टीम का निर्मान कर रही है, हमारी कोशिस है, करनाटका में बैंगलूरू जैसे अने एक गलोबल हब बन सके, भारत की स्टार्ट अप करांती को करनाटका लीड करता रहे, आप अपने बूत के फर्स टाइम वाटर से भी जरूर मिलिये, उनका एक सम्मेलन भी कर सकते हैं, उनकी कोई स्परदा, साइकल स्परदा जैसा का करनाटका में बना सकते हैं, आप उन्हें भाजपा को वोट देने के लिए प्रेदित कीजिए, लंबे अर्शे से करनाटका में बीजेपी का बड़ा जनाधार रहा है, आप पूर्ण भहुमत की स्थीर बीजेपी सरकार के लिए वोट मांगेंगे, तो करनाटका की जनता ज करनाटके में लगाता रस्थिरता से कितना नुक्षान हुआ है, और दिल्ली में पिछले नौ साल से आपने मजबूत स्थीर सरकार बनाईता, कि लालाब हुआ है, इस भार भी वहाँ पर मजबूत और स्थीर सरकार बनाईे, चली आईए, मैंने काफी लंबी बात कर ली शि पाइलियस हैं, और वो पूछते हैं, सर हम लोग हमेशा डबल इंजिन सरकार की बात करते हैं, डबल इंजिन सरकार की परिभाषा आपके लिए क्या है? डबल इंजिन सरकार से करनाटका के विकास को क्या लाब होगा? चलिये, पकिर अपाजी ने बहुत अच्छा सवाल पूजा है और उसका सीधा और साधारन मतलब है विकास की डबल रप्तार बीते नव वर्षों का देश का अनुभव रहा है कि जहाँ जहाँ बीजेपी की डबल इंजिन सरकार है वहाँ वहाँ गरीब कल्यार की योजनाएं तेजी से जमिन पर उतरी है हर गर्जल योजना में करनाट का देश के अग्रणी राज्यों में है क्योंकि यहाँ भी भाज़पा सरकार है इसलिए संबव हो पा रहा है क्योंकि यहाँ डबल इंजिन सरकार है आपको मैं बताओं जो राज्यों में भाज़पा सरकार नहीं है लोग तंत्र पर स्वाफाविक है लेकिन करते क्या है केंद्र सरकार की कोई भी योजना उनके हां सफल नहों हो उनको डर लगता है कि अगर सफल हो गई तो मोदी का जैजेकार हो जाएगा कुछ लोग तो योजना से जुड़ते ही नहीं है कुछ राज्य ऐसे हैं वो योजना का नाम बदल देते हैं स्टिकर नया लगा देते हैं देश में बात आप हैरान हो जाएंगे गरीबों को अनाज देने के लिए वन नेशन वन राश्रकार सुप्रिम कोड को हुकम करना पड चार हजार उपए अपनी तरफ से भी जोड रही है भारत सरकार 6जाज़ रुपए दे रही है राजज़कार 4जाज़ रुपए दोनों भाज़पा की सरकार किसान को क्या मिल रहा है 10,000 रुपए मिल रहा है तो वह नहीं डबल लाब आप देख रहे हैं कि बीते नौ दुनिया भरके निवेशकों के लिए महत्वपुन केंद्र बना है। रिकॉर्ण निवेश भारत में हो रहा है। डबल इंजिन सरकार के कारां इसका बहुत बड़ा लाप करनाटका को मिला है। अगर यहां ऐसी सरकार आएगी जो बात बात पर केंद्र सरकार दे लड़ती रहेगी, योजनाओं को रोकती रहेगी, जनता जनारदन का जो भी हो जाएं उनकी राजनिती चलते रहे हैं। तो सारे इंफ्रासेक्टर के पोजेस को वो लटकाती रहेगी, हम रोड बना चाहेंगे, वो जमिन संबादन का कामी दिरे दिरे करेंगे, तो कैसे निवेस आएगा? निवेस नहीं आएगा, तो करनाटका में नए रोजगार कैसे बन पाहेंगे? यानि डबल इंजिन की सरकार का न रहने पर जनता पर डबल मार पड़ती हैं। जैसे एक ही प्रकार की ववस्ता गती तेट देती हैं, वैसे ही डबल इंजिन की सरकार गती तेट देती हैं। चोटी चोटी बाते लोगों के साथ बैठ करके समझाईए, मद्दाताओं के साथ चर्चा करके बताना चाहिए, और बूत लेवल पर बताना चाहिए, लंबे लंबे बड़े भाशन करने की जिम्मेवरी जिसकी हैं वो करेंगे। हम कारकरताओं को तो बूत को ही जितना है और बूत पर ही हमारी शक्ति हमें लगानी है। तब डबल इंजिन सरकार का असली मटलब समाज लोगों को आ जाएगा। साथियों, जब भी भाशपा को वो सेवा करने का मोका मिलता है तो विकास की स्पीड और स्केल दोनों बढ़ जाती है। अब जैसे कुछ पार्टिया कह सकती हैं कि वो जो सत्ता में थी तो वो भी आवाज से जुड़ी योजना चलाती सी। तो ऐसे में भाशपा अगर आव सोच और अप्रोच, अब मैं आपको बताता हूँ कि आवास योजनाओं में हमने क्या बढ़लाव किये हैं। मैं ये छोटी-छोटी बात हैं इसलिए बताता हूँ कि आप कार्यकरताओं को मतदाताओं के बीच जाकर के बताने में सुभीदा हो जाएगे। 2014 से पहले की योजनाओं में एक घर बनने में 300 दिन लगते थे। अब हमारी योजना में 100 दिन से भी कम समय में घर बन जाते हैं। पहले घर का आकार 20 वर्ग मीटर होता था, अब घर का आकार 25 वर्ग मीटर होता है। पहले की योजना में एक घर को 70-75 रुपय की मदद दी जाती थी। अब यह मदद 1,30,000 रुपय याने करीब-करीब डबल कर दी गई है। इससे भी बड़ी बात यह हैं कि यह पैजे अब सीधे लाभारती के बैंक एकाउंट में भेजे जाते हैं। कोई बिचोलिया नहीं, कोई कटकी कमपनी नहीं। पहले की आवास योजना में लाभारती की पसंद का बिलकुल ध्यान नहीं दिया जाता था। हमारी सरकार की आवास योजना में घर उसमें रहने वाले परिवार की पसंद के हिसाब से बनता है। पहले की आवास योजना में चार दिवारे खड़ी करके घर देने का दावा किया जाता था। आज घर, बिजली, नल से जल, टॉयलेट, एलपीजी कनेक्शन जैसी अनेक योजनाओं को साथ साथ दिया जाता है। मैं आपको स्पीड और स्केल का एक और उधान देता हूँ। देश में देखिए हिल्थ कितना महत्मपुन विश्य है, आरोग्य कितना महत्मपुन विश्य है। कैसी हाल रहा। देश में पहला एम्स 1956 में शुरू हुआ। कॉंग्रेस ने उसका भरपूर स्रे लिया। डोल बजाते रहे बजाते रहे बस। लेकिन दूसरा एम्स कब शुरूआ। पहला तो 56 में बना। दूसरा कब शुरूआ। इसके बारे में कॉंग्रेस कुछ नहीं बोलती है। मुह पे ताला लग जाता है। आपको जानकर के हैरानी होगी दूसरा एम्स बनने में करीब करीब 50-60 सान लग दे। वर्थ 2003 में जब अटल जी की सरकार आई। तो उन्होंने और जादा एम्स बनाने के बारे में योजना बनाई। ये योजना स्वास्त सेवाओं और मेडिकल सिक्षा में छेत्री असंतुलन को दूर करने के लिए बनाई। इस योजना को भी यूपिये सरकार ने ठंडे बसने में डाल दिया। बहुत जादा मांग बढ़ने और देश की जनता की मांग करने पर आधे अधूरे मन से काम किया गया। किसी तरह 2014 तक देश में एम्स की संख्या बढ़कर के साथ पहुँची। याद रखो यानि साथ साल में एम्स की संख्या एक से बढ़कर साथ हुई है। लेकिन अगले नव वर्षों में जब हम आये तो हमने देश में एम्स की संख्या को तीन गुना बढ़ा दिया। पता हिए डबल इंजिन सरकार की ताकत है कि नहीं है। अब देश में साथ नहीं। बीस एम्स है बीस। इसके साथ ही देश में तीन नए एम्स पर तेजिसे काम भी चल रहा है। यही हाल देश में मेडिकल कॉलेजों का भी था आजादी से लेकर 2014 तक देश में मेडिकल कॉलेजों की संग्या 300 सी थी 400 से भी कम हमें आने के बाद पिछले 9 साल में देश में मेडिकल कॉलेजों की संग्या 600 से भी ज़्यादा हो चुकी है ब्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई में भी पहले और अब में बहुत बड़ा फरक है कॉंग्रेस ने ब्रस्टाचार मिटाने में कोई रुची नहीं दिखाई क्योंकि वो खुद ही ब्रस्टाचार का सबसे बड़ा स्रोत रही है बस 2014 के बाद करप संसे लड़ाई में कितना तेजी आई है ये पुरा देश देख रहा है जंधन, आधार और मोबाईल का जो त्रिशूल है ना इस त्रिशूल ने ब्रस्टाचार पर बहुत बड़ा बार किया है डायरेक बेनिफिट ट्रांसफर ने देश के दो लाग पच्चतर हजार करोड रुपिये याद रखिये पौने तीन लाग करोड रुपिये जो चोरी होते थे, गलत हातों में चले जाते थे, ब्रस्टाचार होता था वो पैसे बचा लिए गए, जो आज गरीवों के, देश के, युवाओं के काम आ रहे हैं ये जनता के वो पैसे हैं, जो बिचोरियों की जिब में चला जाया करते थे हमने गवर्ननस के हर खेत्र में, स्केल, स्पीड, सोच और एप्रोच में आमुल चुल बढ़लाव किया है, आई अब देखते हैं, दो साथिकों से बात हुई अब तीसरा सवाल लेते हैं, सवाल मुझे चंदर सेगर जी का है और चंदर सेगर जी विजयनगर से हैं, उनका सवाल है कि आपने, ये मुझे पूछ रहे है आपने हमेशा से कहा कि करनाटका रामदू तहनमान की नगरी है और संस्कृति से भरे प्रदेश का देश है और विकास, देश के विकास में ये बहुत बड़ा योगदान देने वाला प्रदेश है करनाटका की स्वप पावर में आप कितनी संभावनाय देखते हैं अगर मुझे एक वाक्य में कहना है चंदरसंग जी तो मैं ये ही कहूंगा मैं बहुत ही संभावनाय देखता हूँ और इस अर्थ में आपका सवाल भी बहुत बहुत पुन लगता है देखे भाशा, संस्कृति, साहित्य और इतियास की गौरव साली धरोहरों में करनाटका बहुत समृत है आप वहां रहने वालों का ध्यान जीतराग जाता होगा हम भार से जब आते हैं न हम तो अभी बूत हो जाते हैं करनाटका की दो बाते मुझे हमेशा से अपनी और खिटती है अध्यात्मिक्ता में करनाटका कोई मुकाबला नहीं और यहां पर अध्यात्मिकता लोगों को एक साथ लाकर सामाजिक जागुरुकता के तरफ जाने को प्रिदित करती है। यहां अध्यात्मा और समाजिक उत्थान दोनों साथ साथ चलते हैं। चाहे वो कनकदाज जी की भक्ती हो या फिर शीव सरण के वचन हो। करना ठका के लोग भक्ती की शक्ति का उप्योग समाज के निर्मान में लगाते हैं। भविष्य के निर्मान में लगाते हैं। दूसरी बात यह है कि करनाटका के लोग समय के साथ और कई बार तो समय से भी आगे चलते हैं। आधुनिक्ता के साथ चलकर भी करनाटका के लोग अपने साहित्य अपनी भासा से जुड़े रहते हैं। यहां के युवा कोडिंग भी करते हैं और कुवेंपूजी की कविता भी पढ़ते सुनते हैं। आज भी करनाटका के युवाओं में कंड़ा साहित्य पढ़ने की संस्कृति जिवित है। करनाटका अपने गवरव शाली अतीत के प्रति सजग है और करनाटका देश के भविश को घड़ने में पूरी तरज जुटा हुआ है। मेरा और करनाटका का नाता भी पुराना है। करनाटका के लोकों के स्धेव को मैं दसकों से महसूस कर रहा हूँ। मुझे दसकों से आशिरवाद मिलते रहे। यह तब का स्ने हैं जब मैं किसी पदपर नहीं था और यहां पार्टी के काम के लिए एक साधन कार करता है कि रूप में आया करता था। इतना ही नहीं। इसके भी पहले जब मैं राजनिती में में नहीं था। सद्धियाद्राव जी जो सी इप चर्णों में आकर की बैठना कम जो सवभागे मिलता था। उस दिन से मेरा जो करनाटका और करनाटका के लोगों के साथ जो मेरा नाता जुड़ा वो तो लगातार वो और मजबूत होता जा रहा है। इसलिए ही अक्सर मैंने मन की बात कारकब में करनाटका की संस्कृति की बात की है। करनाटका के कितने ही लोग हैं जो करनाटका के विकास के पुन्य कारे में अपना जीवन लगा रहे हैं। ऐसे लोगों की तपस्या को सबके सामने लाने का प्रयांस। मैं मन की बात में भी मोका नहीं छोड़ता हूँ। जब भी मोका मिले। मन की बात में मैं कर ले तो अरदा पक्वालूम है। अब इस रवीबार को मन की बात का सोवा एपिसोड है। सेंचुरी लगा रेका। वो आपके आशिरवात से संभव है। देश वाच्छों के आशिरवात से संभव है। और मैं तो इसके लिए देश वाच्छों को बधाई देता हूँ। साथियों, आज भारत अपनी विरासत पर गवरों के साथ ही अपनी संस्कृती, अपनी आस्था, अपने इतिहास से जुड़े प्रसीत स्थानों को आधुनिक अवतार के सामने ला रहा है। इसमें करनाटका के सौप पावर की भी उतनी ही बड़ी भूमिका है। करनाटका में इसके लिए अनेक संभावना है, जिनको डबल इंजिन सरकार ही आउसरों में बदल सकती है। चलिए, आप देखते हैं, हमारे साथ चोसा सवाल भी हो रहा है। यह अरुण शेड़ जी का सवाल है, और वो दक्षिन कंड़ा से हैं। उनका सवाल है कि कॉंग्रेस ने हर जगह मुप्त रेविडियों का मादा किया है। मुप्त की रेविडियों की राजनीती पर आपके क्या विचार हमारा बारतसन करिए। मुझे अच्छा लगा कि हमारे कंड़ा भासीवी लोग और छेग दक्षिन कंड़ा में रेविडियों शब्द समझ आ गया है। देखिए हमारे देश में कुछ राजनीतिक दलों ने राजनीती को सिर्फ सत्ता और ब्रस्टाचार का साधन बना दिया। इसको हासिल करने के लिए वो साम, दाम, दंड, बेत हर तरह का तरीका अपड़ा रहे है। इन राजनीतिक दलों को देश के भविष की, आने वाली पीडियों की, मेरे करना टका के बच्चों की, मेरे करना टका के नवज़मानों की, मेरे करना टका के नवज़मान बेटियों की, उनको कोई चिंता नहीं है। मुप्त की रेविडी की राजनिती के वज़े से कई राज्य इतना बेतहासा खर्च अपनी दलगत राजनिती की भलाई के लिए कर रहे हैं, राज्य कर्ज में डूबते चले जा रहे हैं और आने वाली पीडियों का भी वो खा जा रहे हैं, देश ऐसे नहीं चलता, सरकार ऐसे नहीं चलती, सरकार को पीडियों बनाने का लिए भी काम करना होता है, सरकार को बर्तमान के साथ साथ बविश्य का भी सोचना पड़ता है, सरकार सिप शुबह शाम रोज मर्रा की रोजी रोटी कमाने वाली जिन्दीगी पर नहीं चल सकती, बल्कि उसको एसेट क्लियसन पर काम करना पड़ता है, संपदा मनानी पड़ती हैं, ताकि दसकों दसक तक देश के हर परिवार का जीवन ठीक से चलता रहे, इसलिए बीजेपी शॉटकट नहीं बल्कि विक्सीद भारत के निर्मार के लिए काम कर रही है, और आपको भी रेलवेशने सेन पर गए होंगे, तो देखते होंगे, कुछ लोग एक प्लेटफर्म से दूसरे प्लेटफर्म पर जाना है, तो उपर का वो ब्रीच छोटा सा चड़ करके जाते हैं, और कुछ लोग जल्दी में नीचे ही कूद करके, पट्री क्रॉस करके भागने कोशिश करते हैं, वहां लिखा होता है, शौट कट विल कट्यू शौट, ये सब जगा पर लागू होता है, साथियों बीजेपी सिर्फ, पांच साल के नहीं, सिर्फ हमारी सत्ता के लिए नहीं, बलकि हम देश के लिए सोचते हैं, हम दल के लिए नहीं, देश के लिए सोचते हैं, हम सिर्फ हमारी आज की चुनाव की राजनिति के लिए नहीं, हम पचीश साल में भारत को कहा ले जाएंगे, इस सपनों को साकार करने के लिए काम कर रहे हैं, हां कुछ तत्कालिक चुनोतियों से निपट्टे के लिए देश के गरीब परिवारों को हर संभव सहायता दी जा रही है वो सरकार का दाईत्व है अब कारोना वैक्सिन के समय हमें जरुरत लगी हमने मुक्त वैक्सिन दिया देश को क्योंकि जिन्दगी बचाने थी और वो आज मेरे देश को आगे बढाने में काम कर रहे हैं मुक्त राशन देने की जरूत पड़ी, देना था, दिया, क्योंकि देश में कोई व्यक्ति भूका नहीं रहना चाहिए, लेकिन देश को आगे बढाना है, तो हमें ये रेवडी कल्चर से मुक्त होना ही पड़ता है। बीजेपी सरकार आज पूरे देश में आदूनिक, फिजिकल, डिजिटर और सोचल इंफ्लासेक्टर पर अभूत पुरवन वेश कर रही है। यही आज की पीडी के साथ साथ भविश की पीडियों को भी काम आने वाला है। अब देखे रोड, रेल, एरपोर्ट, पोर्ट, सोलर पार्क, गरीबों के घर, पानी की लाइने, गेस पाइपलाइन, मेडिकल कॉलेज, एम्स, आई आई टी, ट्रिपल आई टी, आई आई एम, ऐसी संपदा बनाने पर हमारा फोकस है। अब आज से पचीश साल पहले, अगर मेडिकल कॉलेज़े बनाई होती हैं, तो आज देश के पास लाखों डॉक्टर होते हैं। हमें डॉक्टरों की कमιह नहीं होती हैं। नर्शीष के कितनी कमी हैं। अगर आज से 20, 25, 30 साल पाले आवश्रक्ता के अनुसान नर्सिस की कॉलेज बन गई होती, तो आज देश में बच्चीयों को अपना भुष बना गई, कितना काम आता था।